Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपको consult your doctor YouTube channel में। मेरा नाम doctor M D Faijaan, consultation of physician, paediatric and dermatologist. तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे बच्चे को मालिश कब और कैसे करें, न्यू बॉर्न बेबी को कब से मसाज कर सकते हैं, कौन से तेल इस्तेमाल करना चाहिए, सरसों के तेल से क्या नुकसान होते हैं, सर्दी और गर्मी में कैसे मसाज करते हैं, ये सब वीडियो, ये सभी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पे कर लें ताकि मेरा जो भी नया नया अपडेट होगा सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो का लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी बात करेंगे मसाज के फ़ायदे। मसाज से बच्चे को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। आ, तो मसाज के बहुत फ़ायदे होते हैं। लाइक बच्चा दिन भर लेटा रहता है, गोद में रहता है तो थकान होती है, तो मसाज से थकान दूर होती है, बच्चे को नींद भी अच्छे से लगती है और बच्चे चिड़चिड़े नहीं होते हैं, हैप्पी फील करते हैं। इसके अलावा जो बच्चे को मसाज करता हो, चाहे वो बच्चे की माँ हो या कोई या बच्चे का कोई केयर टेकर रिलेटिव हो, तो उनके अंदर एक बच्चे का लगाव पैदा होता है मसाज देने वाले के साथ। आ, कोई भी अगर मसाज करते आ, कोई भी अगर मसाज करे तो उसके साथ बच्चे का एक अलग सा लगाव पैदा होता है। अब आते हैं बच्चे को कितने देर मसाज करने चाहिए। हमने बहुत देखे हैं या बहुत जगह गांव कस्बे में देखे हैं कि बहुत लोग होते हैं बच्चे को आधे आधे घंटे या उससे ज़्यादा मसाज करते हैं बिकॉज ज़्यादा बेनिफिट के लिए। लेकिन बच्चे को वन सेशन में कम से कम 10 से 15 मिनट ही मसाज करना होते हैं, इनफ है इतना बच्चे के लिए 10-15 मिनट इनफ है। बहुत ज़्यादा मसाज करने से बच्चे को कुछ ज़्यादा बेनिफिट, ज़्यादा फ़ायदे नहीं होते हैं। आप कंपलसरी 10 से 15 मिनट बच्चे के लिए बहुत होते हैं, तो आप 10-15 मिनट ही मसाज करें। तो चलिए जानते हैं आप कौन से तेल से बच्चे को मालिश करें, कौन से तेल बच्चे को लगाएं। देखिए, जो ज़्यादातर ज़्यादा लोग मानते हैं कि सरसों का तेल अच्छा है, बच्चे को लगाना चाहिए, लेकिन कई हद तक ना लगाएं तो बेटर है, क्योंकि इससे स्किन इन्फेक्शन यानी डर्मेटाइटिस होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। कभी-कभी कुछ बच्चों में देखा गया है ऑलिव ऑयल भी रिएक्शन करके त्वचा लाल हो जाते हैं, तो आप ये सब ऑयल अवॉइड करें तो अच्छा है। आप इजीली हर जगह मिलता है कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल से आप बच्चे को मालिश कर सकते हैं, ये कई हद तक सेफ है। बात करें सर्दी की, अभी तो दिसंबर चल रहा है, इस सीज़न में बच्चे को नहलाने के बाद मालिश करें, क्योंकि सर्दियों के सीज़न में ज़रूरत होती है बच्चे को गर्म रखने की। तो जब आप ऑयल मसाज करते हैं तो शरीर में गर्मी पैदा होती है और बच्चे की शरीर गर्म रहती है। यानी अब बात करते हैं गर्मी में और सर्दी में बच्चे को किस तरह से मसाज करनी है। आप सर्दियों में बच्चे को नहलाने के 15 मिनट के बाद मसाज करें। अब बात करते हैं गर्मियों में, तो गर्मियों में बच्चे को नहलाने के पहले मसाज करनी होती है ताकि एक्स्ट्रा ऑयल की सफाई हो जाती है और बच्चे में गर्मी और पसीने वाली प्रॉब्लम ना हो। और जो स्किन ऑयल एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करनी होती है वो एब्जॉर्ब कर लेती है। गर्मी और सर्दी में एकदम सेम उल्टा होता है, यानी आप सर्दी में नहाने के 15 मिनट बाद मसाज करें और सर्द गर्मी में नहलाने के 15 मिनट पहले मसाज करें। इससे बच्चे को बहुत बेनिफिट्स होते हैं। अब आते हैं कितने दिन का बच्चा हो तो मसाज करना चाहिए। बात करें न्यू बॉर्न की, तो न्यू बॉर्न में जब नाभि गिर जाए तब मसाज करनी होती है। नॉर्मली सात, पाँच से सात दिन में नाभि गिर जाती है और सात से दस दिन में नाभि सूख जाते हैं। तो आप ग्यारहवें दिन से बच्चे को मसाज कर सकते हैं। बच्चे को नाजुक हाथों से मसाज करें, ज़्यादा ताकत से नहीं करनी होती है, क्योंकि ज़्यादा ताकत लगा के मसाज करने से बच्चे को तकलीफ़ होता है। दूसरी बात, जो कमरे की वातावरण, अगर सर्दी का सीज़न है तो कमरे का वातावरण गर्म रखें ताकि बच्चे को सर्दी का असर ना पड़े। अगर कमरे का वातावरण गर्म रहेगा तो इससे बच्चा को सर्दी का असर नहीं पड़ेगा, इससे आपका बच्चा बहुत हद तक सेफ रहेगा। न्यू बॉर्न बेबी में आपको नॉर्मली जेंटली मसाज करना है। बहुत लोग होते हैं अपना पूरा ताकत लगा देते हैं, ताकत के साथ मसाज न्यू बॉर्न बेबी में नहीं करनी चाहिए, इससे नुकसान होते हैं, बच्चे को नुकसान हो सकती है। तो आप जितना नॉर्मली जेंटली मसाज करना है आप नॉर्मली मसाज कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होता है। बहुत लोग होते हैं कि पूरा ताकत के साथ मसाज करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आई होप आप समझ गए होंगे शिशु की यानी बच्चे को मसाज कैसे और कब करनी चाहिए। दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कमेंट में बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और आपका कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी के, किसी टॉपिक पे, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। तो दोस्तों थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।